हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको halwai style खस्ता शक्करपारे बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप शक्करपारे सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 मिनट में घर पे बना पाएंगे। ये खाने में टेस्टी होते होते हैं, बनाने में भी आसान होते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं घर पर शक्करपारे कैसे बनाएं, वीडियो को आपने बिना स्किप किए लास्ट से जरूर देखना है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 400 ग्राम मैदा लिया है, जिसको मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। आप डालना चाहे इसमें 200 ग्राम आटा और 200 ग्राम मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। एक पिंच आपने इसमें नमक ऐड करना है। कोई भी मीठी चीज़ बनाते हैं थोड़ा सा नमक डालते हैं ना तो इतनी ज़्यादा मिठास नहीं लगती उसमें खाने में। और इसके बाद आपने इसमें baking powder ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें baking powder डाल दीजिए और 70 से 80 ग्राम आपने इसमें देसी घी या फिर वनस्पति घी ऐड करना है। इससे आपके शक्करपारे अच्छे खस्ता बनेंगे। और इसके साथ में इतना ही आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए। पानी आपने नॉर्मल टेम्परेचर वाला यूज़ करना है और जो घी ऐड करेंगे हल्का सा गुनगुना होना चाहिए। मैदे को आपने पानी और घी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जो मैदा मिक्स हो जाएगा उसको एक साइड में कर दीजिए। जो मैदा ड्राई रह जाएगा उसमें आपने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना उसको भी इकट्ठा कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। और इसके बाद जैसे मैदा इकट्ठा हो जाएगा उसको आपने ज़्यादा गूंदना नहीं है। अब मैंने यहाँ पे baking powder का यूज़ भी किया है। baking powder क्यों डालते हैं? जब हम शक्करपारों को फ्राई करते हैं वो अच्छी तरह से फूल जाते हैं। जब इनको चाशनी में डिप करते हैं तो चाशनी अंदर तक चली जाती है। देखिए मैदे को मैंने यहाँ पे इकट्ठा कर लिया है। अब इसके बाद आपने मैदे को ना फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड कीजिए, गूंदना नहीं है। इस तरह से मैदे को ऊपर से नीचे फोल्ड करेंगे। जब हम शक्करपारों को फ्राई करेंगे उनमें एक अच्छी खासी लेयर आती है। जैसे पैटीज़ में लेयर आती है ना, वैसी ही लेयर आती है, ठीक है। और एक से डेढ़ मिनट तक आपने इस तरह से इसको इकट्ठा करना है। अब आपने मैदे को रेस्ट देना है। इसको किसी कपड़े से ढक के रख दीजिए या फिर क्लीन फॉइल है उसमें कवर करके छोड़ दीजिए। 5 से 7 मिनट तक छोड़ना है। इससे मैदा अच्छे से सेट हो जाता है। ये देखिए मैंने यहाँ पे मैदे को 5 मिनट तक रखा था। रूम टेम्परेचर में ही रखना है, फ्रिज में मत रखिएगा। और इसके बाद इसका क्लीन फॉइल है उसको हटा देते हैं। अब आपने मैदे को फिर से वैसे ही 3 से 4 बार फोल्ड करना है। 3 से 4 बार ऊपर से नीचे इसको इकट्ठा कीजिए ताकि मैदा अच्छी तरह से सेट हो जाए। देखिए मैदा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसके बाद आपने इसको ना हाथों के ऊपर घुमा के थोड़ी सी बड़ी रोटी बना लेनी है। ये देखिए इस तरह से प्रेस कीजिए। इसके बाद आपके पास बेलन होगा तो बेलन से आपने इसको ना रोल कर लेना है। आप इसकी ना बड़ी सी रोटी बना लीजिए। अब जब हम शक्करपारे बनाते हैं, जब उसकी रोटी बनाते हैं थोड़ी सी मोटी रखनी पड़ती है, तभी आपके शक्करपारे थोड़े मोटे मोटे बनते हैं। ये देखिए रोटी की मोटाई दिखा देता हूँ आपको। इतनी मोटी आपने रोटी बना के तैयार करनी है। अब इसके बाद आपने चाकू लेना है, चाकू से इसकी कटिंग कर दीजिए। अब मैं जो यहाँ पे शक्करपारे बना रहा हूँ क्यूब शेप में बना रहा हूँ, छोटे छोटे शक्करपारे बनाऊंगा। अगर आप फिंगर शेप में बनाना चाहते हैं तो आपने जब कटिंग करनी है पहले तो आप सीधे में कटिंग कर लीजिए। जब आप इसको ना दूसरी साइड को कटिंग करेंगे थोड़े से लंबे लंबे पीस काटने हैं। देखिए वैसे जो हलवाई लोग हैं वो इसी तरह से छोटे छोटे ही शक्करपारे बना के तैयार करते हैं। तो ये देखिए इतने सारे आपके शक्करपारे बन के तैयार हो जाएंगे इतने से मैदे के अंदर।
और इसके बाद आपने इनको ना उठा लेना है, इनको अलग अलग कर लीजिए, देख सकते हैं। अब इसके बाद इनको एक बार में अगर आप फ्राई करना चाहते हैं, बड़ी कढ़ाई है तो एक बार में ही फ्राई कर लीजिए। अगर आपके पास छोटी कढ़ाई है, कम ऑयल में फ्राई करना चाहते हैं तो आप इनको दो से तीन बार में फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल का टेम्परेचर मेन होता है। यहाँ पे जब भी आप शक्करपारे फ्राई करें, ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल कम रखना है, ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है आपने शक्करपारे फ्राई करने के लिए। ज़्यादा गर्म तेल में डालेंगे एकदम से बाहर से कलर आ जाएगा, आपके शक्करपारे ना फूल नहीं पाएंगे। देख सकते हैं कितने आराम से, कितना ठंडा तेल है हमारे यहाँ पे, बिल्कुल भी ऑयल हीट नहीं होना चाहिए। अब इसके बाद शक्करपारों को एक बार ना हिला दीजिए, ज़्यादा आपने इसमें पलटा नहीं चलाना है, ज़्यादा स्लाइसर से इनको घुमाना नहीं है। और इसके बाद ना एक से डेढ़ मिनट के बाद देखेंगे आपके शक्करपारे हैं ऑयल के ऊपर घूमना शुरू हो जाएंगे और दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से ये फूल भी जाएंगे। अब इसके बाद आपको गैस की फ्लेम भी दिखा देता हूँ। मैंने कम से कम तीन मिनट तक इतनी ही फ्लेम में इनको फ्राई किया है। अब इसके बाद आप गैस की फ्लेम ना बढ़ा सकते हैं। देख सकते हैं शक्करपारे कितने अच्छी तरह से फूल चुके हैं, अच्छे मोटे मोटे हो चुके हैं। और तीन मिनट के बाद आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम रखनी है। छः से सात मिनट तक आप इनको मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लीजिए। तो शुरू से लेके लास्ट तक ज़्यादा तेज़ गैस नहीं रखनी है। पहले आप लो फ्लेम में फ्राई कीजिए, फिर आप इनको मीडियम फ्लेम में फ्राई कीजिए। और देख सकते हैं तो यहाँ पे मैंने शक्करपारों को दस मिनट तक फ्राई कर लिया है और ये देखिए बाहर से अच्छा कलर भी आ चुका है। और इसके बाद आप शक्करपारों को निकाल लीजिए। अगर आप ना क्रिस्पी शक्करपारे बनाना चाहते हैं, इससे थोड़ा सा डार्क कलर कर सकते हैं इनको फ्राई करते टाइम में। तो देख सकते हैं मैंने सारे के सारे शक्करपारे एक ही बार में फ्राई कर लिए हैं और निकाल लिए हैं। अगर आप क्रिस्पी शक्करपारे बनाना चाहते हैं तो इस कलर में भी इनको फ्राई कर सकते हैं। तो दो तरीके मैंने आपको बता दिए क्रिस्पी शक्करपारे बनाने का, यही कलर होना चाहिए। और अगर आप सॉफ्ट बनाना चाहते हैं तो इस तरह से आप इनको फ्राई कर सकते हैं। आपके शक्करपारे थोड़े से वाइट होने चाहिए। अब इसके बाद इनकी चाशनी बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक पैन लिया स्टेनलेस स्टील का, इसमें ना चीनी ऐड करेंगे। 200 ग्राम मैंने चीनी ली है। इतनी आपने चीनी लेनी है, उससे थोड़ा सा कम आपने इसमें पानी ऐड करना है। एक कप चीनी ली होगी, पौना कप आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए और गैस की फ्लेम आप हाई कर दीजिए। चीनी में पलटा चलाते रहना है ताकि चीनी पैन से ना चिपके और जल्दी से मेल्ट भी हो जाए। ये देखिए चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। कम से कम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम में आप शुगर को पकने दीजिए और अच्छा फ्लेवर लाने के थोड़ा सा आप इसमें keora water डाल सकते हैं। इलायची का फ्लेवर देना चाहते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दीजिए और केवड़ा इलायची को भी अच्छी तरह से आप यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। अब जब भी आप चाशनी बनाते हैं शक्करपारे बनाने के लिए तो एक से डेढ़ तार की आपने चाशनी बनानी होती है, ज़्यादा पतली चाशनी नहीं बनानी है। ये देखिए तार कैसे चेक करनी है, इस तरह से पलटे के ऊपर थोड़ी सी चाशनी लीजिए और इसको थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। जैसे ठंडी हो जाएगी हाथ से इस तरह से देखिए इसको चेक कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए चाशनी में जो तार है वो बनना शुरू हो चुकी है। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। चाशनी को आपने थोड़ा सा ठंडा होने देना है। जैसे चाशनी गुनगुनी हो जाएगी इसके बाद आपने इसमें शक्करपारे ऐड कर देने हैं। ज़्यादा गर्म गर्म चाशनी में शक्करपारे नहीं डालने हैं, नहीं तो केवल शक्करपारे टूटना शुरू हो जाते हैं और वो ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने शक्करपारे चाशनी में डाल दिए हैं। थोड़े से शक्करपारे फ्राई करने के लिए बच गए थे, वो भी मैंने फ्राई करके डाल दिए यहाँ पे।
अब एक बार चाशनी के साथ शक्करपारों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए इस तरह से। और मिक्स करने के बाद आपने ना इनको हवा में रख देना है। जैसे आप इनको हवा में रखेंगे, जो चाशनी है वो इनके ऊपर अच्छी तरह से कोट होती जाएगी, वो चाशनी सूखती जाएगी। अब एक से डेढ़ मिनट के बाद आपने शक्करपारों को फिर से पलटे से ऐसे हिला देना है। और एक बात, आप इन शक्करपारों को एक बार बना के महीना भर स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये शक्करपारे महीना भर ख़राब भी नहीं होते हैं। और देख सकते हैं अब हमारी चाशनी जो है बिल्कुल ड्राई सी हो चुकी है और शक्करपारों के ऊपर इसकी अच्छी कोटिंग भी आ चुकी है। तो देखिए मार्केट जैसे शक्करपारे बन के तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.